हाई गाईस, असलाम अलेकों, मैं वीड करती हूँ, आप साब हैरी से होंगे, आज मैं बनाने जा रही हूँ यकनी राइस, तो यकनी राइस बनाने के लिए मैंने डाला है दो चमच ओयल, अब इसमें ऑईल अच्छी तरह से गरम हो गया है, अब इसमें मैं आट करूँगी अ यकनी राइस बनाने के लिए जो मीट में यूज कर रही हूँ, वो है लाइम लाइब्स, लाइम का मीट में यूज कर रही हूँ में, और इसको अच्छी तरह से प्राउन होने दोंगी, और जैसे ही प्राउन हो जाएगा तो फिर मैं आपको बताती है, नेक्स एक करना है, अच्छी तरह से प्राउन होगी, अब इनको में निकाल लोगी एक प्रेट में, अच्छी अब इसमें मैं आड करूंगी, लाइम का मी, मेरे तकरीबें चार बड़ी लाइम की लाइग्स लेली है, अच्छी अच्छी एक में में उच्छी तक पकाहिँ, एक एक करना होगी, कि को ईग... कि जूँ भूली है जाल्ग कि पोलीए झाम Kारिगर्ट में वरे कि फरफये नही तोली है जाप देखें रहा है है लावाप चाहिए लोगान है है क्षाइश्च항 में बदो ल्टिये का फ़िए जाप तो में आपकाँ दू़ोगा है कि अब दो मिनित हो गए अब इनको मैं जैसे कि आप देशते हैं नहीं पानी अच्छी तरह से का दीगिया है तो आप इनके मैं आज करूंगी यपनी के लिए जो इंग्रीजिएंस रहें तो अनियन्स इनके मिन कोई पत्रूंगी चल्ड़ा अनियना इड कर दो कर दोंगी यह एक नसम्साले तक दीड तक हैं नहीं ढ़कर कीब आप्रम काई गापल टो जापी तक हैं तकीब दीड गावंचेंगें तक्रीजिएंस तकीब थे तकीब तकीब डोचमच्छ जबंगें तकीब। तक जैके बाग में एक नग दोगा मैं आड़ीव जोच लुच लुच कोरें पोल्ड़ पोल्ड़ के नकि रुच लुच. लुच लुच कोरें ड़ दोगा पोल्ड़ एक चुब नचिसुली में एक पोड़ दिल्ड़ को में अचितरास याद निचाल एक लगती आप पालगते हैं ने अचितरास आपने गभी दें एक 2-0-0-2 मुच अम्लगते हैं बसको नचिते लगाज समय तो नचिता हम उपे लेंगे और भी काफी खाई प्रीजे हैं यपनी असका नामी लिए पर मुझे ये पैस लगता है और इसके अप्सी कराशी राइस देते हैं तो कुछ एक जोसी तो पानी में सब चीज़ें डाल देते हैं सब कुछ दाल देते हैं तो मुझे िन्ही प्रीक रेश भी उग अभर कें अच्छा नहीं होता तो उसके आपनाएंगी तो द्रीक जाहिक अंते लाइक शुषळ ह करेंगी एक चम्मच लमन जूस तो में क्यों स्मेल दिए गोड़ी हतना कोईजी और उसका तेस्टी अच्छा हो डलगा आपने खोड़ा से पाने याद करेंगी इसको अच्छी तो होता है इसको पांच मिनट के पांगी चलें मिलते हैं पांच मिनट के पांग पांगी अब चेक कर लेती हम इनको अच्छी तरह से निश्वास हो जिए मैं टोली हो डिए अब मैं अच्छी तरह से गल चाहिए इसमें गरम पाने में उबलवा पाने ताकि ये अच्छी तरह से घल जाए इसमें ज़गा यह सारा मैं इसमें आड कर दूंगी और इनको मैं अच्छी तरह से गलने दूंगी जब यह अच्छी तरह से गल जाएंगी तो फिर इनमें मैं आड करूंगी राइस जैसे कि आप देख सकते हैं इस जो जिस तरह मैंने मसाला बनाया है यह इसका तेस्ट भी बहुत अच्छा होगा और बहुत डिफरन डेस्ट होगा और जाएका बहुत मसेगा होता है तो अब इसको मैं तकरीबन हाफ नावर के लिए ऐसे ही चोड़ दूगी ताकि यह अच्छी तरह से लामशेंग कर जाएं ठीक है मिलते हैं चले हाफ नावर के बाद अच्छी तरह से कलबी कर दोऊंगी एंसमें अच्छी तरह से यद बन गई है इसमें अब आट मैं कर दूंगी राइस जैसे कि आप देख सकते हैं मैं राइस आट कर दिये हैं अब इस सब को मैं अच्छी तो है से मिक्स कर लोगी अब मैं इसके ऊपर आट करूंगी इससे पहले मैं फोय लगा हूं इसके ऊपर थोड़ा सा मैं आट करूंगी जिंजर पाउडर इसके पास मैं आट करूंगी इसमें आट करूंगी इसमें आट करूंगी चूल इसके अट करूंगी चिलिस तो इसको आप मैं फॉल के साथ कवर कर दूँगी अक्रीबन 20 मेर्स के लिए अपिछाब अच्छी करते बढ़ जाए इसके मैं फॉल लगाते हैं और इसके उपर मैं अठकन देतू ही तो चले मिलते हैं 20 मिनिस के बाद ओकी जी चलें जी मैं अपना फ्लाउ चेक कर लेती हूं कि अपना बन रहा है अच्छी तरह से और नाइस से कॉक हो गया है देख सकते हैं आप गल्ब भी आए अच्छी तरह से तो चले आप मैं करूंगी इसकी प्लेटिंग जैसा कि आप देख सकते हैं मेरा यखनी प्लाव रेडी है चावल अच्छी तरह से कुख हो गए अमीद करती हूं आपको रेस्पेच लगी होगी चले मिलते हैं नेक्स वीड